नमस्कार, 2024 की शुभकामनाएँ। 2024 का असली सच यानी 2024 में होगा क्या, अच्छा या बुरा, इस वीडियो में हम बात करेंगे। साल के पहले दिन से साल के आखिरी दिन की 1 जनवरी से लेकर 31 दिसंबर 2024 की हम बात करने वाले हैं। ये साल जो है 2024, 2 0 2 प्लस 4 को अगर जोड़ते हैं तो टोटल होता है 8 नंबर। 8 नंबर का प्रतिनिधित्व करता है शनिदेव। तो ये साल शनिदेव का है। शनिदेव भौतिकवादी भी हैं और आध्यात्मिक भी हैं। शनिदेव की दो राशियां हैं। शनिदेव की मकर राशि जो है वो भौतिकवादी है, शनिदेव की जो कुंभ राशि है वो आध्यात्मिक राशि है। तो यहाँ पर आपको दुनिया के भी सुख मिलेंगे और अध्यात्म का भी सुख मिलेगा। तो ये साल आपको याद दिलाएगा कि आपको ईश्वर की भक्ति भी करनी है और अपना कर्म भी करना है। हमें बैठना नहीं है, हमें आलस नहीं करना है, आलस को त्यागना है, कर्मशील बनना है, क्योंकि ये साल सक्सेस का है। शनि मतलब सफलता, शनि मतलब खूब सारी मनी। अगर सक्सेस चाहिए तो 2024 को खराब मत करिएगा। 2024 सक्सेस भरा साल है सभी राशियों के लिए, किसी एक के लिए नहीं। हाँ, ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ये एक सामान्य जानकारी है। आपकी जन्म कुंडली में जो सितारे बैठे हुए हैं उन पर भी निर्भर करेगा कि 2024 आपको क्या देगा क्या नहीं देगा। बहुत सारे लोग कमेंट्स करेंगे कि अच्छा है साल, बुरा है, आपने जैसा बताया वैसा नहीं हुआ। कुछ लोग कहेंगे जैसा बताया वैसा हो गया। तो मैं आपको एक सलाह दूंगा वीडियो को शुरू करने से पहले कि आप सभी लोग अपनी जन्म कुंडली की जांच कराएं, अपनी ही नहीं अपने परिवार के सदस्यों की जांच कराएं। जब आपकी कुंडली मजबूत होगी तभी आपको ये साल शुभ परिणाम देगा। तो आइए शुभारंभ करते हैं और अपनी जन्म कुंडली को दिखवाने के लिए, बनवाने के लिए आपके पास ये नंबर स्क्रीन पर है, आप इन पर संपर्क कर सकते हैं। ये जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल से जुड़ जाइएगा, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन के बटन को दबाइए, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करिए। अब हम बात करते हैं आपकी लकी राशि की। ध्यान से इस गोचर कुंडली को देखिए। केतु लग्न में बैठे हुए हैं, बुध और शुक्र आपके तृतीय भाव में, सूर्य और मंगल आपके चौथे घर में, शनिदेव छठे घर में, राहु सप्तम भाव में, गुरुदेव अष्टम भाव में और चंद्रमा अपनी यात्रा शुरू करेंगे बारहवें घर से। ये साल 2024 आपके लिए शानदार रहेगा। काफी कुछ आपको यह साल देकर जाएगा। शनिदेव का छठे भाव में रहना रोग ऋण शत्रु का नाश करेगा, आपके टेंशन को खत्म करेगा, आपकी परेशानियों को खत्म करेगा, आपके जीवन में जो दबाव थे, डिप्रेशन था, उसको खत्म करेगा। पुराने रोग कष्ट खत्म हो जाएंगे। राशि के स्वामी बुध साल की शुरुआत में पराक्रम भाव में होंगे तो सेहत भी बढ़िया रहेगी। लेकिन पुरानी बीमारियां कोई है, डायबिटीज है, शुगर है, ब्लड प्रेशर है, ऐसी बीमारियों पर आपको ध्यान देना होगा।
हार्ट डिजीज पर भी आपको ध्यान देना होगा, सावधानी रखनी होगी। इस साल आप बुद्धि के बल पर काफ़ी बड़े-बड़े काम कर लेंगे। 1 मई से पहले गुरुदेव पेट दर्द की थोड़ी सी समस्या दे सकते हैं, गैस एसिडिटी दे सकते हैं। कारोबार शानदार रहेगा। काम कारोबार में ठोस व नए कदम आप उठाएंगे, तरक्की पाएंगे। 2023 में अटकी हुई भटकी हुई योजनाएं आपकी 2024 में पूरी हो जाएंगी। अब समय आ गया है तरक्की पाने का। ये साल पैसा लाएगा, ये साल खर्चों पर भी पैसा खर्च कराएगा, लेकिन ध्यान रखते हुए पैसे खर्च करें तो अच्छा है, बेफजूल के खर्चे नहीं होंगे। साल की शुरुआत में गुरु आठवें भाव में होंगे तो कड़ी मेहनत के बाद परिणाम प्राप्त होंगे। ईश्वर का आशीर्वाद भी आपके सर पर होगा। गुरु आपको सभी प्रकार के सांसारिक सुख देंगे। जितने धार्मिक आप बने रहेंगे उतना ही आपको लाभ होगा। मंगल सूर्य की युति चौथे घर में होगी तो थोड़ी सी टेंशन रहेगी। परिणाम ये होगा कि माँ की सेहत को लेकर आपको थोड़ा सा परेशानी हो सकती है। वाहन ठीक प्रकार से चले, घर में थोड़ा कलह कलेश हो सकता है। सातवें घर का राहु पति पत्नी के बीच में थोड़ी सी टेंशन या तनाव दे सकता है। वैवाहिक जीवन में विलंब करा सकता है कुंवारों के लिए। जीवन साथी की सेहत परेशान कर सकती है। व्यापार को बढ़ाने के लिए आपको अच्छी योजना पर काम करना होगा। पैसे से संबंधित मामलों में थोड़ी सी सावधानी अतिरिक्त रखनी होगी। आपकी साल की शुरुआत और जो महीने हैं वो अच्छे हैं। जनवरी आपके लिए अच्छा बीतेगा। अप्रैल तक आप किसी को उधार पैसा ना दें। जनवरी से लेकर अप्रैल तक आप किसी को पैसे उधार ना दें। अगर मजबूरी में देना पड़े तो पूरी गारंटी ले लें, लिखवा लें, मुंह जवानी तौर पे किसी को पैसा वैसा या वाहन वगैरह उधार ना दें। हिम्मत और हौसले के बल पर आप मुश्किल हालात में भी अपने काम करते हुए नजर आएंगे। आपकी योग्यता और काबिलियत खुलकर सामने आएंगी। यह साल आपका मान सम्मान इज्जत बढ़ा रहा है। लड़ाई झगड़े वाले मामले, कोर्ट कचहरी वाले मामलों में आप विजय हासिल करेंगे। आपको झूठी गवाही देने से बचना है, झूठी लोगों से बचना है। 30 जून से 15 नवंबर के बीच में शनि वक्री होंगे तो खर्चों में बढ़ोतरी संभव है। सेहत में थोड़ा सा ध्यान रखिए, सेहत पर भी खर्चा हो सकता है। आप अपना फंसा पैसा निकलवाने के लिए आपको थोड़ी मेहनत अतिरिक्त करनी पड़ेगी, लेकिन नौकरी व्यापार में सफलता है, नई नौकरी के इंटरव्यू में सफलता है, यात्राएं बढ़ेंगी। सेहत को लेकर चल रही जो मौसमी बीमारियां होती हैं उनसे आप परेशान हो सकते हैं। Hypertension, blood pressure, sugar, BP, heart वाले जैसे मैंने पहले बताया, थोड़ा ध्यान रखें। 30 जून से 15 नवंबर के बीच में गाड़ी वाहन को ठीक तरीके से चलाएं, पूरा ध्यान रखें अपना भी और वाहन का भी। इस बीच में आपको खून की जांच करवानी पड़ सकती है, कुछ बीमारियां अंदरूनी हो सकती हैं। रुद्राभिषेक कराएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा भगवान शंकर का बीच बीच में।
मेहनत करके आपको गाड़ी वाहन सब कुछ मिल जाएगा, ज़िंदगी सेट हो जाएगी। 2023 की बिगड़े हुए कामों पर भी आप विजय पा लेंगे 2024 में। बेहतरीन समय है। आप अगर मैनेजमेंट से जुड़े हैं तो बढ़िया आप रहेगा आपका काम, मैनेजमेंट आपका अच्छा रहेगा। आपको अपना मैनेजमेंट भी सही करना पड़ेगा। मैनेजमेंट से जुड़े हुए जो स्टूडेंट्स हैं या जिनकी जॉब है उनके लिए भी अच्छा है, और आपको अपने घर का, अपने ऑफिस का मैनेजमेंट भी सही करना पड़ेगा। बिना पढ़े लिखे कागज़ों पर सिग्नेचर मत करिएगा। नौकरी व्यापार में आप अपने लक्ष्य को पूरा कर पाएंगे, भूमि भवन वाहन बना पाएंगे। बिना पढ़े हुए कहीं पर भी सिग्नेचर कर दिया, बिना पढ़े हुए, बिना ऐसे ही मुंह जवानी किसी को पैसा दे दिया तो फंस जाएगा। 15 नवंबर के बाद यात्राएं होंगी। आपका कोई, आपकी कोई गुप्त योजना है उसे गुप्त ही रखें, किसी को बताएं नहीं। यह साल बड़े-बड़े लोगों से आपका संपर्क बनाएगा, बड़ी-बड़ी हस्तियों से, जि-, जिस भी फील्ड में आप हैं उस फील्ड से जुड़े हुए बड़े-बड़े लोगों से आपको मिलवाएगा। टैक्स की चोरी ना करें। नौकरी व्यापार में खूब दौड़-भाग होगी। अंत में समझ आएगा कि पैसा जो है वो इतना ज़रूरी नहीं है जितना परिवार ज़रूरी है। पैसे की भूख में, पैसे की लालच में आप बहुत भागेंगे, लेकिन बीच में आपको झटका लगेगा। आप कहेंगे मैं पैसा तो कमा रहा हूँ लेकिन परिवार को पीछे छोड़ता जा रहा हूँ या छोड़ती जा रही हूँ। तो आप अपने परिवार के लिए भी अब वक्त निकालना शुरू कर देंगे। पति पत्नी एक दूसरे का सम्मान करेंगे, संतान आपके साथ होगी, दोस्तों यारों से मदद मिलेगी। आपका वर्ष आरंभ में गुरु आठवें होंगे तो अचानक से धन मिल सकता है, पीएचडी कर सकते हैं, गहन पढ़ाई जो कर रहे हैं, डीप नॉलेज जो लोग ले रहे हैं उनके लिए अच्छा रहेगा। पैतृक संपत्ति मिल सकती है, विवादित संपत्ति मिल सकती है, लॉटरी वगैरह में कुछ अच्छा हो सकता है। 1 मई के बाद समय जो है वो काफ़ी बेहतर है आपका। मई, 1 मई तक थोड़ा सा कष्ट हो सकता है, सावधानी रखें। मई के महीने में सफलता ही सफलता। तकनीकी शिक्षा से जुड़े लोग, मैनेजमेंट से जुड़े लोग, इंजीनियरिंग से जुड़े लोग, पॉलिटेक्निक जो लोग करते हैं वो लोग, और जो व्यापारी हैं, जो लोग बिजनेस करते हैं, जो लोग यात्राओं से काम करते हैं, उनके लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। सफलता आपको ज़रूर मिलेगी, सफलता 100% मिलेगी। प्रेम संबंध भी बढ़िया रहेंगे, गुप्त प्रेम संबंध भी स्थापित यहाँ पर कई बार हो जाते हैं। कई बार व्यक्ति अपने जीवन साथी की बिगड़ी हुई सेहत से परेशान होकर इधर-उधर चक्कर चला लेता है। इन सब चीज़ों से आपको बचना होगा। मित्रों की से भी आपको लाभ मिलने वाला है और कुछ मित्र ऐसे भी होते हैं जो धोखा भी देते हैं, तो थोड़ी सावधानी भी रखिएगा। वाहन और इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों की देख रेख बहुत संभल के करिएगा 2024 में। यह साल वैसे तो बहुत बढ़िया है, बहुत आपकी कमियों को सुधारने वाला ये साल होगा। गणेश जी की प्रार्थना करिए, गणेश जी के मंदिर जाइए, उनका आशीर्वाद लीजिए, आपको बहुत लाभ मिलेगा।
जो छोटी-छोटी बच्चियां होती हैं जिनकी उम्र 5-6 साल की होती है, इन बच्चियों को आप कुछ वक्त-वक्त में हलवा पूड़ी या खिलाते रहें, कुछ गिफ्ट देते रहें, इनका आशीर्वाद लेते रहें, कन्याओं का आशीर्वाद तो बहुत अच्छा है। दुर्गा पूजन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। माँ दुर्गा की उपासना पूरे वर्ष करते रहिए, बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। पन्ना रत्न भी अपनी जन्म कुंडली की जांच कराकर आप धारण कर सकते हैं। तो अच्छा साल है, कहीं से भी कोई कमी नहीं है, छोटी बड़ी कमियां चलती रहती हैं, लेकिन ओवरऑल अच्छा रहेगा। जिनकी जिनकी जन्म कुंडली अच्छी है उनके लिए तो बहुत अच्छा है, जिनकी जन्म कुंडली खराब है उनके लिए तो हम कुछ नहीं कह सकते। देखिए, आप 4 दिन तक अगर रोटी ना खाएं तो क्या होगा आप बताइए? आपका शरीर कमज़ोर हो जाएगा। ऐसे ही आपके ग्रह जो हैं, जो कमज़ोर हैं, अगर उनका उपाय नहीं करेंगे तो वो कमज़ोर हो जाएंगे। जैसे कमज़ोर शरीर जिसको 4 दिन से रोटी नहीं मिली है वो बिस्तर पर पड़ जाता है, वैसे ही कमज़ोर ग्रह भी बिस्तर पर पड़ जाता है। तो जैसे ही कमज़ोर आदमी कुछ नहीं कर सकता, वैसे कमज़ोर ग्रह भी कुछ नहीं कर सकते। तो अब आप समझे कि जैसे आपके लिए रोटी, पानी, दूध नहीं ज़रूरी है, वैसे ही आपके ग्रहों को मजबूत करने के लिए उपाय ज़रूरी हैं, रत्न ज़रूरी हैं, रुद्राक्ष ज़रूरी है, पूजा ज़रूरी है, मंत्र ज़रूरी है। आपकी भूख रोटी है, ग्रहों की भूख मंत्र, रुद्राक्ष, पूजा पाठ है। नहीं मजबूत करेंगे तो बिस्तर पर पड़े रहेंगे आपके ग्रह बीमार, और अगर मजबूत कर लेंगे तो जैसे आप खड़े हो जाते हैं जूस पीकर, वैसे ही ग्रह भी खड़े हो जाएंगे उपाय करके, फिर आपको बढ़िया परिणाम देंगे। अब आपको सारी ज़िंदगी बीमारी वाली गुजारनी है या हष्ट पुष्ट वाली गुजारनी है, ये तय आप करिए। आप दिए गए नंबरों पर संपर्क करके अपने बीमार ग्रहों का इलाज करवा सकते हैं। नमस्कार।